माता भटियाणी जी का बचपन का नाम स्वरूप कंवर था। mata rani bhatiyani majisa उर्फ भुआजी स्वरूपों का जन्म ग्राम जोगीदास तहसील फतेहगढ़ जिला जैसलमेर के ठाकुर जोगीदास के घर हुआ। रानी भटियानी जी का विवाह मालानी की राजधानी jasol के राव भारमल के पुत्र जेतमाल के उत्तराधिकारी राव कल्याण सिंह के साथ हुआ था। राव कल्याण सिंह का यह दूसरा विवाह था। राव कल्याण सिंह का पहला विवाह रानी देवड़ी के साथ हुआ था। शुरुआत में राव कल्याण सिंह की पहली रानी रानी देवड़ी के संतान नहीं होने पर राव कल्याण सिंह ने भटियाणी जी के साथ दूसरा विवाह किया। विवाह के बाद भुआजी स्वरूप बाईसा से रानी स्वरूप के नाम से जाना जाने लगी। विवाह के एक साल बाद रानी स्वरूप उर्फ रानी भटियानी ने एक बालक को जन्म दिया, जिसका नाम लाल सिंह रखा गया। रानी स्वरूप के संतान प्राप्ति होने से रानी देवड़ी रूठ गई। उन्हें इससे अपने मान सम्मान में कमी आने का डर सताने लगा था। प्रथम रानी देवड़ी के रूठे होने पर रानी स्वरूप ने उसे विश्वास दिलाते हुए कहा कि आप मां भवानी की पूजा अर्चना व व्रत करें, आस्था, श्रद्धा, विश्वास बढ़ाएं, मां भवानी अवश्य अपने भक्त की आवाज सुनेगी। रानी देवड़ी ने रानी स्वरूप की बातों में विश्वास करके वैसा ही किया जैसा कहा गया था। अब रानी देवड़ी भक्ति में लग गई और कुछ समय पश्चात देवड़ी रानी ने भी एक बालक को जन्म दिया, जिसका नाम प्रताप सिंह रखा गया। पुत्र प्राप्ति के कुछ समय ही पश्चात एक दासी ने देवड़ी रानी को भड़काया कि छोटी रानी स्वरूप का पुत्र प्रताप सिंह से बड़े होने के कारण वे ही राव कल्याण सिंह के उत्तराधिकारी बनेंगे और छोटे पुत्र प्रताप सिंह को उनके हुकूमत का पालन करना पड़ेगा। दासी रानी देवड़ी को बार बार गुप्त मंत्रणा कर उनके पुत्र को राजपाट दिलवाने के लिए बहकाने लगी। इस दासी के अत्यधिक कहने पर देवड़ी रानी को भविष्य की चिंता सताने लगी और वह अपने पुत्र को उत्तराधिकारी बनाने के लिए हर वक्त चिंतित रहने लगी। एक दिन भाद्रपद मास की कृष्णा पक्ष की काजली तीज के दिन रानी स्वरूप ने रानी देवड़ी को झूला झूलने के लिए बाग में चलने को कहा तो रानी देवड़ी ने सरदर्द का बहाना बनाकर कह दिया कि मैं नहीं चल सकती। तब रानी स्वरूप ने अपने पुत्र लाल सिंह को रानी देवड़ी के पास छोड़कर झूला झूलने चली गई। रानी देवड़ी ने इस अवसर को देखते हुए उसने विश्वास पात्र दासी को बुलाया और लाल सिंह को रास्ते से हटाने का निर्णय लिया तथा इसके बाद लाल सिंह के लिए जहर मिला दूध लेकर इंतजार करने लगी। थोड़ी देर बाद जब बालक लाल सिंह खेलते खेलते दूध के लिए रोने लगा, तब दासी ने योजनानुसार जहर मिला दूध बालक लाल सिंह को पिला दिया। उससे उसी समय लाल सिंह के प्राण निकल गए। कुछ समय बाद जब रानी स्वरूप झूला झूल कर वापस आई तो अपने पुत्र के न जागने पर जब उसने बालक को जगाने के लिए सर के नीचे हाथ डाला तो हाथ में काला खून लगा देख रानी स्वरूप ने भी प्राण त्याग दिए। यह बात जब राव कल्याण सिंह को पता चली तो उन्हें इस बात पर विश्वास नहीं हुआ और वे तत्काल रानी निवास गए और वहां के हालत देखकर राव कल्याण सिंह बेसुध हो गए।
राजा राव कल्याण सिंह को रानी स्वरूप व कुंवर लाल सिंह को खोने का बहुत दुख हुआ। जैसे तैसे अंतिम संस्कार किया और पत्रवाहक को रानी स्वरूप के मायके जोगीदास गांव के लिए तत्काल रवाना किया। इधर जोगीदास गांव में से दो दमामी jasol आ पहुंचे। राव कल्याण सिंह के महल की स्थिति को देखकर दोनों दमामियों को अचरज हुआ। जब इन दमामियों को रानी स्वरूप के स्वर्गलोक होने का समाचार jasol में मिला तो इनके पैरों तले जमीन खिसक गई। घटना की जानकारी मिलने के बाद वे दोनों सीधे श्मशान घाट पहुंचे और शोक विहल होकर कागे के गीतों की झड़ी लगाते हुए रानी स्वरूप को दर्शन देने के लिए पधारने का आह्वान करने लगे। बार बार पुकारने पर रानी स्वरूप ने उनको दर्शन दिए, लेकिन उनको रानी स्वरूप को देवी रानी भटियानी के रूप में देखकर विश्वास नहीं हुआ। फिर भी दमामियों ने अपनी फरियाद सुनाई। इस पर रानी स्वरूप उर्फ रानी भटियानी को दमामियों की भक्ति पर बड़ा गर्व हुआ। उन्होंने दमामियों को इनाम के तौर पर सोने की पायल व कंगन दिए तथा उन्हें कहा कि जोगीदास गांव में मेरे माता पिता को कहना कि मैं हमेशा आपके साथ हूं। इतना कहकर रानी भटियानी अदृश्य हो गई।
दमामियों ने भुआजी स्वरूपों majisa उर्फ रानी भटियानी द्वारा दिया इनाम राव कल्याण सिंह को दिखाकर घटना सुनाई, पर राव कल्याण सिंह को इस बात पर विश्वास नहीं हुआ। तब राव कल्याण सिंह चौथे दिन गांव वालों के साथ श्मशान घाट पहुंचे तथा वहां हरा भरा खेजड़ी का पेड़ देखकर राजा राव कल्याण सिंह और jasol ग्रामवासी दंग रह गए। इस चमत्कार को देखकर राव कल्याण सिंह ने नदी किनारे पर मंदिर निर्माण करवाया, जो रानी भटियानी मंदिर के नाम से जनमानस में प्रसिद्ध है, जिसके चमत्कार प्रभाव से आज भी जनमानस इस श्रद्धा स्थल पर प्रतिवर्ष उमड़ आता है।